जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज हमारी क्लास इलेवेंथ है HP Police Daily Mix GK के लिए, जो कि आपके लिए रहेगा मिशन 2021। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे टॉप 15 प्लस क्वेश्चन जो कि आपके हिमाचल पुलिस exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। आप अपना बेसिक फाउंडेशन का कोर्स Vijaypath Defence Education में स्टार्ट कर सकते हैं। इस वीडियो में HP GK, India GK और साथ में जनरल साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके हिमाचल पुलिस के लिए मोस्टली सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। सो, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स भी स्टार्ट हो चुका है जो कि एचपी पुलिस के लिए आपको 100% श्योर सक्सेस दिलवा सकता है। और ये हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स आपको कवर करवाता है आपके आने वाले सभी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट exam को। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको मिलेंगे online test series, special notes और बुक्स। सो अपना 100% श्योर सक्सेस के लिए आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो, आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा एचपी जीके से, राजा भूरी सिंह ने भूरी सिंह संग्रहालय की स्थापना कब की थी? तो भूरी सिंह म्यूजियम जो है ये हमारा डिस्ट्रिक्ट चंबा में पड़ता है। एचपी जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करूँगा मैं। और राजा भूरी सिंह ने जो है भूरी सिंह म्यूजियम की स्थापना की थी 1908 में, जो कि हमारा पड़ता है डिस्ट्रिक्ट चंबा में। नेक्स्ट वन है, बिलासपुर में भूमि बंदोबस्त अभियान कब शुरू हुआ था? तो लैंड सेटलमेंट कैंपेन स्टार्ट हुआ था बिलासपुर में 1930 में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एचपी जीके का, और मोस्टली एचपी SSC के exam में इसी टाइप के क्वेश्चन बार-बार पूछे जाते हैं। नेक्स्ट वन है, चंबा के किस मेले में स्त्रियां ही भाग लेती हैं? Which fair in Chamba is attended by women? Womens ही भाग लेती हैं, सिर्फ लड़कियां और स्त्रियां ही भाग लेती हैं। तो उस मेले का नाम है सूही का मेला। आपके लिए यूनिक क्वेश्चन मैं यहाँ पर लेके आया हूँ एचपी जीके के। तो सूही का मेला जो है ये डिस्ट्रिक्ट चंबा में मनाया जाता है और इनसे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो मैं आपको बता देता हूँ। चंबा की रानी थी सुनैना, जिन्होंने पानी की समस्या को दूर करने के लिए अपना आत्म बलिदान दे दिया था। तो चंबा की एक रानी हुआ करती थी जिनका नाम था सुनैना। चंबा में पानी की काफ़ी ज़्यादा दिक्कत थी और उसी समस्या को दूर करने के लिए उन्होंने काफ़ी, काफ़ी पानी के लिए काफ़ी हक के लिए लड़ा, पानी के हक के लिए लड़ा था उन्होंने। तो उन्हीं, उसी के लिए जो है उन्होंने अपना, अपनी जान गंवा दी थी, आत्म बलिदान दे दिया था। उन्हीं के नाम से चंबा में ये काफ़ी फेमस है सूही का मेला, जिसमें सिर्फ और सिर्फ स्त्रियां ही भाग लेती हैं। नेक्स्ट वन है, गुगली शब्द किस खेल से संबंधित है? Which game is related to the word googly? तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, गुगली जो है ये हमारा संबंधित है क्रिकेट से। नेक्स्ट वन है, प्रसिद्ध भारतीय महिला एथलीट पीटी उषा की आत्मकथा का क्या नाम है? तो ऑटोबायोग्राफी जो है फेमस इंडियन फीमेल एथलीट्स हैं पीटी उषा, उनकी जो ऑटोग्राफी है, उनकी आत्मकथा का नाम है गोल्डन गर्ल। मोस्टली ये क्वेश्चन आपके हर किसी एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट वन है, पोलो खेल का प्रचलन भारत के किस राज्य में हुआ था? तो polo game was introduce in which state of India? तो ये हुआ था मणिपुर में। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बायलैंग्वेज क्वेश्चन हमारी तरफ से आपके लिए रहेंगे। जिनको हिंदी में ज़्यादा समझ आता है वो हिंदी का क्वेश्चन यहाँ से ईजिली रीड कर सकते हैं और जिनको इंग्लिश का आता है वो ईजिली इंग्लिश में रीड कर सकते हैं, ताकि किसी भी स्टूडेंट को यहाँ पर कोई परेशानी ना हो। नेक्स्ट वन है, ग्रीन पार्क स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? तो ग्रीन पार्क स्टेडियम जो है ये हमारा कानपुर में स्थित है। अगर कोई Army की तैयारी कर रहा है तो ग्रीन पार्क स्टेडियम जो है उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये हमारा कानपुर में स्थित है और काफ़ी बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेक्स्ट वन है, कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो नेशनल स्पोर्ट्स ऑफ कनाडा जो है ये है आइस हॉकी। नेक्स्ट वन है, दालें किसका एक अच्छा स्रोत है? The pulse are good source of, तो दालें जो हैं ये प्रोटीन का सबसे अच्छा सोर्स है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जनरल साइंस का। नेक्स्ट वन है, वायुयान के टायरों which gas is filled in the tyre of helium gas जो है ये वायुयान के टायरों में भरी जाती है। हीलियम की बात करूं तो इसका केमिकल सिंबल है, मतलब कि जो इसका एलिमेंट का सिंबल है वो होता है एच ई और पीरियोडिक टेबल में ये हमारे दूसरे नंबर पर आती है। नेक्स्ट वन है, पंजाब के कुछ हिस्सों का हिमाचल प्रदेश में विलय कब किया गया था? तो पंजाब को हिमाचल में मिलाया गया था, मर्ज किया गया था एक नवंबर 1966 को। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अगर मैं बात करूं कि हमारा जो हिमाचल है उसे विशाल हिमाचल कब बनाया गया था, तो ये बनाया गया था 1966 में। विशाल हिमाचल इसलिए बोला जाता है क्योंकि पंजाब स्टेट को जो है, जो जब हमारे हिमाचल में मिलाया गया तो उसको तभी से जो है वो विशाल हिमाचल के नाम से जाना जाता है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, पंजाब को मर्ज किया गया था एक नवंबर 1966 में और विशाल हिमाचल कब बना था, तो ये भी बना था 1966 में। नेक्स्ट वन है, चंबा रियासत के अंतिम शासक कौन थे? अगर आप एचपी के किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको हर डिस्ट्रिक्ट के पहले और अंतिम शासक का आइडिया होना चाहिए। और जो सबसे चंबा के जो सबसे अंतिम शासक थे उनका नाम था राजा लक्ष्मण सिंह। नेक्स्ट वन है, लाहौल स्पीति में दीपावली को क्या कहा जाता है? तो दीपावली को कहा जाता है खोजला। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
नेक्स्ट वन है अप टू डेट किस फसल की किस्म है? Up to date is the variety of which crop. तो ये फसल है हमारी आलू की। और अगर मैं आलू की बात करूं तो अगर हमारा केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र जो है ये हमारा है कुफरी में, जो कि पड़ता है डिस्ट्रिक्ट शिमला में। नेक्स्ट वन है लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, पानी वाले मुख्यमंत्री के रूप में प्रदेश के कौन से मुख्यमंत्री को जाना जाता है? तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, वाटर ओन्स चीफ मिनिस्टर जो है वो हिमाचल प्रदेश के जाना जाता है शांता कुमार जी को, क्योंकि जब ये मुख्यमंत्री बने थे तो इन्होंने स्टार्टिंग में ही काफ़ी सारे ट्यूबवेल्स मतलब कि हैंडपंप जो हैं वो लगाए थे। इसी कारण जो है इन्हें पानी वाले मुख्यमंत्री के नाम से जाना जाता है। मतलब इनका जो है निकनेम जो है वो पानी वाले मुख्यमंत्री में काफ़ी फेमस होता है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें जिसमें डे टू डे के करंट अफेयर, साथ में एच पी जी के नोट्स, स्टडी मटेरियल और साथ में आपको जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। हमारा हिमाचल पुलिस का भी एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है, जो कि आपके लिए रहेगा मिशन 2021। सो अपना एडवांस बैच स्टार्ट कर सकते हैं आप Vijaypath Defence Education में। मिलेंगे जल्दी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपने वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है और Vijaypath Defence Education चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।